Hello everybody, welcome to timemakesmoneyy. तो आज हम लोग एक नए टॉपिक के बारे में बात करेंगे, एक अलग ही टॉपिक रहेगा और वो टॉपिक है कि आखिर हम लोग समझेंगे Bill of Exchange होता क्या है। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं Bill of Exchange में तीन टाइप के ट्रेड होते हैं। सबसे पहला ट्रेड होता है नॉर्मल ट्रेड होता है, जिसमें एक एक बायर सेलर को पैसा देता है कुछ गुड्स परचेज करने के लिए और at the time of making the payment वो अपना ट्रेड कंप्लीट कर लेता है। जैसे किसी कहीं पर भी अगर हम लोग कुछ सामान लेने के लिए जाते हैं तो सबसे पहले हम लोग सेलर को पैसे देते हैं और उसके बाद हमको प्रोडक्ट दे देता है, या फिर पहले हम प्रोडक्ट ले लेते हैं तुरंत हम लोग पैसे दे देते हैं। तो एट द टाइम पे ये नॉर्मल ट्रेड होता है, जो पैसे दिए और काम कर लिए। लेकिन उसी टाइप का एक और ट्रेड होता है जिसको हम दूसरा ट्रेड होता है क्रेडिट फॉर्म ऑफ ट्रेड। अब हम लोग समझते हैं कि क्रेडिट फॉर्म ऑफ ट्रेड क्या होता है। देखिए, क्रेडिट फॉर्म ऑफ ट्रेड में होता क्या है। क्रेडिट फॉर्म ऑफ ट्रेड में सेलर को जब हम लोग सामान लेते हैं तो हम लोग पैसे नहीं देते हैं, पेमेंट हम लोग क्रेडिट क्रेडिट पे लेते हैं। गुड हम लोग का डिस्पैच हो जाता है लेकिन हम लोग पेमेंट क्रेडिट पे ले लेते हैं, उधार पे ले लेते हैं। इसकी कोई एश्योरिटी नहीं होती कि पेमेंट का अगर काफ़ी बायर आ गए, मान लीजिए कि अगर कोई सेलर है, अगर आपको सामान दे दिया और आपने पैसे अभी नहीं दिए, तो इस टाइप के अगर काफ़ी सारे बायर आ जाए जो पैसे नहीं दे रहे हैं, क्रेडिट पे कर रहे हैं, तो फिर सेलर कहाँ से बिजनेस कर पाएगा। तो ये एक टाइप का ये ट्रेड हो गया कि ये हो गया। और सबसे लास्ट में एक आता है जिसको हम लोग को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है, वो होता है bill of exchange. Trade number three होता है Bill of Exchange. तो चलिए अब हम लोग समझते हैं कि Bill of Exchange क्या होता है। देखिए, Bill of Exchange में होता क्या है, जब कभी भी जैसे कोई हम लोग अगर मान लीजिए कि इंडिया है और चाइना है, अगर दोनों आपस में ट्रांजेक्शन कर रहा है, किसी टाइप किसी चीज़ को लेकर ट्रांजेक्शन कर रहा है, तो उसकी क्या गारंटी हो सकती है। मान लीजिए कि अगर हमको चाइना से अगर कोई प्रोडक्ट अगर हमको मंगवाना है तो उसकी क्या गारंटी हो सकती है कि हमको पेमेंट कर दिया। मान लीजिए कि अगर हमने पेमेंट उसको कर दिया तो हो सकता है कि वो प्रोडक्ट हम लोग को नहीं भेजे, या फिर हो सकता है कि उसको ऐसा लगे कि हम प्रोडक्ट भेज देते हैं तो फिर हो सकता है कि वो हमको पैसा नहीं भेजे। तो इस टाइप की जब एश्योरिटी नहीं रहती है, जब डाउट रहता है कि पेमेंट को लेकर के पैसा लेकर के किसी पे विश्वास नहीं रहता है, तो इस जगह पे हम वो लोग ट्रेडर लोग यूज करते हैं एक Bill of Exchange. देखिए, Bill of Exchange एक अनकंडीशनल रिटर्न ऑर्डर होता है, जहां पर एक पर्सन दूसरे पर्सन को एक स्पेसिफाइड अमाउंट पे करने का गारंटी देता है कि एक लेटर पे सिग्नेचर करता है कि हाँ हम इस ये इतना पेमेंट आपको हम करेंगे। अब जैसे मान लीजिए कि इंडिया और चाइना के बीच में अगर कुछ ट्रेड को लेकर के चल रहा है, कोई ट्रांजैक्शन बिजनेस चल रहा है, जैसे मेरा ही अगर मान लीजिए बिजनेस चल रहा है, तो हम क्या करेंगे, जो भी सेलर रहेगा उससे हम Bill of Exchange में एक एश्योरिटी ले लेंगे। Bill of Exchange दो तीन वीक का होता है कि जैसे कि आप क्या कीजिए कि आप हमको डिस्पैच कर दीजिए। उसके बदला में डिस्पैच करने का एक एग्रीमेंट हो गया हम लोगों की आप डिस्पैच कीजिए, आपको हम पैसा देंगे। तो पैसा हो सकता है कि हम दे दें तो वो डिस्पैच नहीं कर दी, ये एश्योरिटी जब रहती है कि नहीं दे सकता है पैसा, तब हम, तब सेलर बोले काम करते हैं कि हम आपको डिस्पैच करते हैं, उसके बदला में वो क्या करेगा, आपको एक लेटर देगा। उस लेटर में बायर क्या करेगा, एक्सेप्ट करेगा और वो होता है bill of exchange. तो उसमें सबसे रिटर्न लिखा रहता है कि आप तीन वीक या फिर चार वीक अंडरस्टैंड आपस में करके कि इस एक फिक्स डेट को पेमेंट करने का एक एग्रीमेंट बनता है और ये लीगल डॉक्यूमेंट होता है। और क्योंकि जब एग्रीमेंट बन जाता है bill of exchange के थ्रू, तो यहाँ पे एक एश्योरिटी आ जाती है कि अगर हम प्रोडक्ट डिस्पैच करेंगे तो बायर, क्योंकि bill of exchange लेटर पे सिग्नेचर तो कर रखा रहेगा जिसमें फिक्स डेट सब लिखा रहेगा, डॉक्यूमेंट लीगल डॉक्यूमेंट रहेगा, तो उस पर सबसे डिटेल्स दिया रहेगा, तब फिर सेलर वहाँ से डिस्पैच कर देगा सामान और bill of exchange के थ्रू, और उसको जो भी स्पेसिफाइड फिक्स डेट को अमाउंट फिक्स्ड पेमेंट रहेगा उस समय उसका उसको पेमेंट कर दिया जाएगा। इस ट्रांजेक्शन में सेलर ड्रॉवर होता है और बायर ड्रॉवी होता है। अब bill of bill of exchange दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं साइट bill of exchange और दूसरे होते हैं term term bill of exchange. तो देखिए साइट bill of exchange में हो गया कि एट द टाइम पे पेमेंट कर देना कि सामान लीजिए और पैसा दीजिए, लेकिन टर्म bill of exchange में हो गया कि बाद में फ्यूचर में एक डेट निकालते हैं कि इस डेट में हम फिक्स करते हैं, आप गुड को डिस्पैच कीजिए, आप हमको डॉक्यूमेंट दीजिए, लेटर दीजिए, हम आपको सब चीज़ एक्सेप्ट करेंगे, बायर एक्सेप्ट करता है, फिक्स डेट को पेमेंट करता है और लीगल डॉक्यूमेंट रहता है। ये हो जाता है टर्म bill of exchange. तो हमें लगता है बिल्कुल आप लोगों को समझ में आ गई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। और तब तक जुड़े रहिए timemakesmoneyy से, क्योंकि समय ही पैसा बनाता है।